रामगढ़ के एक छोटे से गांव में एक सुरभि नाम की लड़की रहती थी। सुरभि बहुत अमीर थी और उसका खुद का बिजनेस भी था। वो अपने माता पिता से दूर एक होटल में रहती थी। वहीं दूसरी तरफ सुरभि की एक दोस्त थी जिसका नाम काया था। काया एक गरीब परिवार से थी और सुरभि की कंपनी में उसकी एम्प्लॉय भी थी। सुरभि और काया दोनों ही बचपन से एक साथ पढ़ती आ रही थी, लेकिन सुरभि का परिवार और वो बहुत अमीर थे। लेकिन काया के पिताजी मजदूरी का काम करते और वहीं दूसरी तरफ उन्होंने काया की परवरिश में कोई कमी नहीं छोड़ी थी। इत्तेफाक से काया और सुरभि का एक साथ ही जन्मदिन आता था। वहीं दूसरी तरफ सुरभि थोड़ी घमंडी भी थी। वो अपने पैसों का रुतबा लोगों पर जताया करती थी। एक दिन की बात है जब सुरभि अपनी कंपनी में अपने एक एम्प्लॉय से कहती है, देखो ये कंपनी हवा से नहीं चलती, इसके लिए मैंने बहुत मेहनत की है और जिसकी वजह से आज मेरे पास इतनी दौलत है। तुम जैसे गरीब लोगों की वजह से मैं अपनी कंपनी को डुबो नहीं सकती, इसीलिए अगर मेरे पास काम करना है तो तरीके से करो, नहीं तो एक मिनट में मैं तुमको कंपनी से निकाल सकती हूँ। तभी वहाँ काया आती है और सुरभि से कहती है, अरे सुरभि, क्यों सुबह सुबह इसके ऊपर भड़क रही हो? इसने ऐसा क्या कर दिया जो तुम उतनी गुस्सा हो रही हो? मुझे सिर्फ मेरे पैसों से मतलब है, अगर कोई यहाँ सही से काम नहीं कर सकता तो मैं उसे निकाल दूंगी। ये कहकर वो गुस्से से वहां से चली जाती है। वहीं कुछ दिनों बाद उन दोनों का बर्थडे आने वाला था, जिसके लिए सुरभि अपनी माँ कल्याणी को कॉल करके उनसे कहती है, माँ पूरे दस दिन बाद मेरा बर्थडे आ रहा है और मैंने अपने घर पर एक बहुत बड़ी पार्टी रखी है जिसमें आपको और पापा को साथ आना होगा। ठीक है बेटा, तू चिंता मत कर, इस बार तो मैं और तेरे पिताजी तेरा बर्थडे बहुत धूमधाम से मनाएंगे। माँ, जब मैं आठ साल की थी तब से आप लोगों ने मेरा बर्थडे पर आना बिल्कुल बंद कर दिया। मुझे अकेले ही अपने बर्थडे पर दोस्तों की पार्टी देनी पड़ती है, लेकिन इस बार अगर आप लोग नहीं आएंगे तो मुझे बहुत बुरा लगेगा। बेटी, हम कौन सा अपनी मर्जी से नहीं आते, तू तो जानती है ना कि हमारा खुद का कितना बड़ा बिजनेस है। अगर हमने उसको समय नहीं दिया तो बिजनेस डूब सकता है और बर्थडे पार्टी वार्टी तो होती रहती है, लेकिन पैसा कमाना बड़ी बात है। पैसों के आगे ये छोटी मोटी पार्टियों को कौन देखता है। और तुम अब बड़ी हो गई हो तो अपने दोस्तों के साथ एंजॉय किया करो। माँ, दोस्त तो हमेशा साथ रहते हैं, लेकिन कुछ समय ऐसा भी तो होता है जो केवल माता पिता ही उसकी कमी पूरी कर सकते हैं, और अगर उस समय माता पिता ना हो ना तो बड़ा दुख होता है। तुम अपना दिल छोटा मत करो, हम पूरी कोशिश करेंगे आने की। ये कहकर सुरभि की माँ कल्याणी सुरभि का कॉल काट देती है। वहीं दूसरी तरफ सुरभि अपनी कंपनी के सभी एम्प्लॉइज को अपनी पार्टी के लिए इनवाइट कर देती है, लेकिन सुरभि की बर्थडे पार्टी में कोई नहीं जाना चाहता था क्योंकि वो बहुत घमंडी थी। इसी बात पर सब लोग उसे बहुत नाराज रहा करते थे।
धीरे धीरे ऐसे ही कई दिन बीत जाते हैं और सुरभि और काया का बर्थडे आता है। काया अपने पिता जगमोहन और अपनी माँ उर्मिला के साथ अपने घर में अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर रही होती है, जिसमें उसकी माँ उसके लिए एक सुंदर सा केक बनाती है, उसके पिता पूरे घर को डेकोरेट करते हैं। वहीं दूसरी तरफ सुरभि अपने महल और अपने नौकरों से कहकर एक शानदार महल की तरह अपना घर सजवाती है, अपने सभी अमीर दोस्तों को घर पर बुला लेती है। एक तरफ काया गरीबी में भी खुश होती है तो वहीं दूसरी तरफ सुरभि अमीरी में भी मायूसी के साथ अपने माता पिता का इंतजार करती हुई बैठी होती है। धीरे धीरे सुरभि के सभी दोस्त चले जाते हैं, लेकिन सुरभि के माता पिता नहीं आते। इसी बात पर वो केक भी नहीं काटती। वहीं दूसरी तरफ काया अपने पिता से कहती है, पिताजी आज मेरी दोस्त सुरभि का भी जन्मदिन है, मैंने उसके लिए एक तोहफा खरीदा था जो उसको देने जा रही हूँ, कुछ देर में वापस लौट आऊंगी। वैसे तो बेटा सुरभि तुम्हारी दोस्त है, मैं तुम्हें जाने से मना नहीं करूंगा, लेकिन तुम तो जानती हो ना कि वो कितनी घमंडी है, और अगर उसने मेरी फूल जैसी बच्ची को कुछ कह दिया तो वो भी उसके जन्मदिन वाले दिन, तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा बेटा। पिताजी आप चिंता मत कीजिए, मैं संभालूंगी। ये कहकर काया सुरभि को उसका बर्थडे गिफ्ट देने के लिए उसके घर जाती है, जहाँ वो देखती है कि उसका घर एक बहुत सुंदर महल की तरह दिख रहा होता है। सारी सजावट बड़ी सुंदर लग रही होती है। महल के अंदर वो बड़ा शानदार सा केक देखती है, लेकिन वहाँ पर कोई नहीं होता, इसीलिए वो सुरभि को देखने उसके कमरे में जाती है, जहाँ सुरभि अपने कमरे में बैठी हुई फूट फूट कर रो रही होती है। तभी काया उसे कहती है, अरे सुरभि क्यों रो रही हो? आज तो तुम्हारा जन्मदिन है, तुम्हें अपने दोस्तों के साथ सेलिब्रेट नहीं करना है क्या? तुम यहाँ क्यों आई हो? <laughs> चले जाओ मेरे घर से, मुझे किसी से नहीं मिलना और ना ही किसी से बात करनी है। लेकिन तुम अपने दोस्त के नाते मुझे तो बता सकती हो ना कि तुम रो क्यों रही हो, उसके बाद मैं चली जाऊंगी। जब से मैं बड़ी हुई हूँ तब से मेरे माता पिता ने मुझे अकेला छोड़ दिया है बिल्कुल। जब भी मुझे उनकी ज़रूरत होती है वो मेरे पास नहीं होते, और माँ ने मुझसे मुझसे वादा किया था कि वो पिताजी के साथ मेरे बर्थडे पर इस बार ज़रूर आएंगे, लेकिन इस बार भी वो नहीं आए। मैं उनका इंतजार करते हुए रह गई। इतनी दौलत होने के बाद भी मुझे कोई खुशी नहीं है। अरे सुरभि, तुम इतनी सी बात पर रो रही हो, तुम्हें एक परिवार वाली खुशी तो चाहिए ना। तो चलो तुम मेरे साथ मेरे घर चलो, वहाँ मेरे माता पिता तुम्हें अपनी ही बेटी की तरह समझेंगे और तुम्हें ढेर सारा प्यार भी करेंगे। आखिरकार तुम मेरी दोस्त हो ना, दोस्त के साथ साथ तुम मेरी बहन भी हो, इतना तो मैं तुम्हारे लिए कर ही सकती हूँ ना। काया की बात सुनकर सुरभि खुश हो जाती है और उसके साथ उसके घर चली जाती है, जहाँ वो देखती है कि काया की माँ ने उसके लिए एक छोटा सा केक बनाया होता है। वहीं दूसरी तरफ काया के पिताजी घर की सजावट देख रहे होते हैं। उसके बाद सुरभि और काया दोनों मिलकर केक काटती हैं। केक खाने के बाद वो दोनों उर्मिला के हाथ का बना हुआ खाना खाती हैं, जिसे खाकर सुरभि को बहुत खुशी मिलती है। उस दिन वो समझ जाती है कि अमीरी और गरीबी कुछ नहीं होती, जहाँ पे सुकून होता है वहीं अमीरी होती है, और पैसों से तो हर चीज खरीदी जा सकती है, लेकिन प्यार नहीं खरीदा जा सकता पैसों से।